Hello Friends, आपका इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। क्या आप जीवन में स्टक फील कर रहे हैं या आपके चारों तरफ निराशा के बादल छा गए हैं? अगर ऐसा आप फील कर रहे हैं तो ये वीडियो आपको देखने की ज़रूरत है। फ्रेंड्स, हमारे सबके जीवन में ऐसे कुछ क्षण आते हैं जहाँ पे हम स्टक फील करते हैं, हमारे चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा होता है, हमारा जो एजुकेशन होता है, एफर्ट्स होता है या हमारे जो रिलेशनशिप्स होते हैं, ये सब हमें व्यर्थ लगने लगते हैं। और तब हम हमारे ही अंदर जाते हैं, उस डिवाइन शक्ति के सामने हम सरेंडर होते हैं और पूछने लगते हैं कि भगवान, ये जीवन अगर आपने मुझे दिया है और ये समस्या भी मुझे दी है तो इसका कुछ उद्देश्य होगा, इसका कुछ सॉल्यूशन तो ज़रूर होगा। तो अभी आप ही मुझे रोशनी दिखाओ, आप ही कोई मुझे रास्ता दिखाओ। ऐसा ही कुछ मेरे साथ भी हुआ था। मैंने ही ऐसे बहुत सारे सवाल उस डिवाइन शक्ति से पूछे और ऐसे ही सोचते सोचते मैं यूट्यूब वीडियो को सर्च करने लगी और तभी एक वीडियो मेरे सामने आया, वो था you can heal your life by Louise Hay. तो मन में एक क्यूरियोसिटी जागी, पता नहीं क्यों, बट मुझे उसे देखने की इच्छा हुई और मैंने उसको ऑन किया और सुनने लगी। तो जब सुनने लगी, उनका पहला ही सेंटेंस था कि thoughts we think, words we speak that constantly shaping our life and experiences. Most of us are in a habit of negative thinking, but we are never stuck because when we choose positive ones, old negative ones dissolve. You are on wonderful pathway of change and growth. So friend, ये बहुत ही बहुत ही टची सेंटेंसेस थे मेरे लिए। जैसे मुझे लगा कि जिस शक्ति को मैंने बोला था, जिस डिवाइन को मैं बोल रही थी, भगवान को मैं बोल रही थी, वही मेरे साथ बात कर रहे या उनका संदेश मुझे दे रहे हैं। और इसके बाद मैं उनके थॉट्स सुनते चली गई, सुनती चली गई और ये मेरी हैबिट का पार्ट हो गया। उन्होंने उनकी बुक्स भी है, उन्होंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि किस तरह से ये निगेटिव हैबिट्स हमें क्रिएट होती है और उसे किस तरह से हम चेंज कर सकते हैं। तो आपका अगला सवाल होगा फ्रेंड, क्या ये जो निगेटिव थॉट्स है या सिचुएशन है हम खुशी से चूज करते हैं? क्या हमें खुशी मिलती है निगेटिव थॉट्स सोच के? नहीं फ्रेंड्स, हम खुशी से कुछ नहीं करते हैं, मगर हमारे जो पास्ट एक्सपीरियंसेस होते हैं क्रिटिकल पेरेंट हो सकते हैं, रिलेटिव्स हो सकते हैं, टीचर्स हो सकते हैं, या जिस सोसाइटी में हम रहते हैं, कल्चर में हम रहते हैं, उसमें इस तरह की चीज़ें होती है जिनको हम जब छोटे होते हैं, हम स्पंज की तरह होती है हमारा सबकॉन्शियस माइंड, और हम सारी अच्छी बुरी चीज़ों को हम एक स्पॉन्ज की तरह हमारे अंदर एब्जॉर्ब करते रहते हैं और उसी से ही हम हमारे फिर फीलिंग्स और थॉट्स को क्रिएट कर लेते हैं, जो हमारे फिर इंटरनल बिलीव बन जाते हैं। और हमारे जब बिलीव बन जाते हैं निगेटिव पॉजिटिव जिस तरह से भी, तो वैसे ही एक्सपीरियंसेस हमें आने लगते हैं, क्योंकि उन बिलीव के भरोसे ही हम सोचते हैं कि मेरे साथ ऐसा हुआ था तो अभी ऐसा होगा, और फिर ऐसे ही एक्सपीरियंसेस सिचुएशन हमारे लाइफ में क्रिएट होती है। तो इनको कैसे चेंज किया जाए? तो फ्रेंड, इसके लिए हमें हमारे थॉट्स चेंज करने पड़ेंगे, बिलीव चेंज करने पड़ेंगे। और वो कैसे? तो जब हम सोचते हैं या हम बोलते हैं कि जो हमारा इंटरनल क्रिटिक होता है, क्रिटिसिज्म की हमें हैबिट पड़ी होती है, सेल्फ क्रिटिसिज्म की, तो उसे हमें चेंज करना होगा। तो जैसे हम बोलते हैं कि हाँ मेरे साथ तो हमेशा ऐसा ही होता है, बुरा ही होता है, तो उसके जगह हम बोल सकते हैं कि मेरे साथ हमेशा अच्छा ही होता है, भगवान हमेशा मेरे साथ होता है, वो अच्छे कामों में मेरा साथ देता है। तो जो भी आपके निगेटिव सेंटेंसेस है उनको आप लिखिए और उसके अपोजिट आप सेंटेंस बनाने की कोशिश कीजिए। जैसे कि आप बहुत बार बोलते हैं कि नहीं मुझे तो इजीली सक्सेस मिलता ही नहीं है, उसके बजाय आप ऐसे बोल सकते हैं मैं जो भी काम करती हूँ उसमें मुझे इजीली सफलता मिलती है। तो इससे आपके जब थॉट्स चेंज होंगे, शब्द चेंज होंगे, तो आपके वाइब्रेशन चेंज होंगे। आपको पता ही है कि हमारे ब्रेन में बहुत सारे न्यूरॉन्स होते हैं। जब उन्हें हम प्रॉपर सेंटेंस देंगे, डायरेक्शन देंगे, तो वो उस दिशा में काम करेंगे और हमारे सबकॉन्शियस माइंड को क्लियरिटी आएगी कि उसे कहाँ जाना है। और जब हम इस तरह के पॉजिटिव सेंटेंस को उसको बार-बार देंगे तो इस तरह से न्यूरल पाथवे क्रिएट होंगे और इससे आपके जो वाइब्रेशन है वो चेंज हो जाएंगे। जब आपके वाइब्रेशन चेंज होंगे तो आप जो मैनिफेस्ट करना चाहते हैं आपके लाइफ में वो पॉसिबल हो पाएगा, क्योंकि यूनिवर्स को कोई लैंग्वेज नहीं समझती है, उसे सिर्फ वाइब्रेशन की लैंग्वेज समझती है।
आपके एक्सप्रेशन, फीलिंग, वाइब्रेशन सब जब एलिवेटेड होगा तो आप आपके जीवन में जो चाहते हैं उसे आप क्रिएट कर पाएँगे, तो आप को क्रिएटर कहलाएँगे। तो इसके लिए मैं आपको दो काम करने के लिए बताऊँगी। एक है कि जो भी आपके लाइफ में आपको चाहिए उसे बहुत ही क्लियरिटी से लिखिए, पेपर पे लिखिए, एक डायरी में आप उसे ज़रूर लिखिए। बहुत ही क्लियर होना चाहिए आपको जिस जो भी चाहिए, जैसे आपके हेल्थ के गोल हो सकते हैं, आपके बिजनेस के गोल हो सकते हैं, आपका एक बहुत ही सक्सेसफुल करियर हो सकता है, या आप आपके लाइफ में कोई लाइफ पार्टनर को चाहते हैं। तो जो भी आपको चाहिए उसको आप बहुत ही क्लियरली आपके फीलिंग्स को डाल के लिखिए। जैसे कि आपको लिखना है कि I got a very wonderful job, तो उसको आप ऐसे सिर्फ ना लिखिए, आप उसमें इमोशन डालिए। ओ वाह, hurray, I got my dream job. So इस तरह से आप उसको लिखिए, उसको पढ़िए, आपके इमोशंस उसमें दिखने चाहिए, आपकी फीलिंग्स उसमें दिखनी चाहिए। तो जिस तरह से आप उसको देखेंगे, उसको एंजॉय करेंगे, उतने आपके वाइब्रेशन बढ़ेंगे और उतना ही आपका सबकॉन्शियस माइंड रियलिटी में उस चीज़ को लाने की कोशिश करेगा। तो सबसे पहले आपको उसे बहुत ही क्लियरली लिखना है। और दूसरा बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट, आप उसको सोने से पहले रोज विजुअलाइज कीजिए। विजुअलाइजेशन हम सबको करना है और हम सबको आता है। जैसे कि मैं बोलती हूँ कि इमेजिन कीजिए red rose, elephant, blue sky, तो उसी तरह आपको इमेजेस आती है, तो आपको आपके जीवन में क्या चाहिए उसको आपको क्लियरली इमेजिन करना है और आपकी पूरी फीलिंग्स को उसमें डालना है कि जब आपको आपका ड्रीम जॉब मिल जाएगा तो आप किस तरह से एंजॉय करेंगे, किस तरह से आपकी फीलिंग होगी, आप किस तरह से फ्रीडम फील करोगे। तो वो फीलिंग्स को आपको हमेशा डालना है, उसमें आपको कलर्स डालने हैं। हो सकता है कि आप वो चीज़ आपके पेरेंट्स को बता रहे हैं तो वो किस तरह से खुश हो रहे हैं, उसको भी आपको इमेजिन करना है, फील करना है। तो जब आपकी फीलिंग्स डालेंगे, आप उसको इमेजिन करेंगे, आप सुनने की कोशिश करेंगे उस चीज़ को कि हाँ ये रियलिटी में हो गया है, तो आपकी फीलिंग्स, आपका वाइब्रेशन और बढ़ जाएगा और पॉजिटिव हो जाएगा। और मैनिफेस्ट करने के लिए हमें बहुत अच्छे वाइब्रेशन की ज़रूरत होती है। और सबसे लास्ट में आप उसके लिए थैंक यू ज़रूर फील कीजिए।
कि मुझे ये मिल गया है, मैंने ये स्वीकार कर लिया है, तो मैं इसके लिए आपको thank you ज़रूर बोलता हूँ। तो इससे आपके माइंड को ये क्लियरिटी आती है कि आपको जो चाहिए वो मिल गया है, आप एक्सेप्ट कर रहे हैं, तो वो और कोशिश करता है आपको जो भी चाहिए वो रियलिटी में लाने की। आपके इससे आपके सबकॉन्शियस माइंड को क्लियर सिग्नल मिलता है कि ये चीज़ आपको चाहिए ही चाहिए। तो जब हम इस प्रोसेस में है, चेंज करने की प्रोसेस में है अपने आप को, तो आपके मन में एक सवाल आएगा कि जो हमारे पहले के निगेटिव थॉट्स है आ, उनका हम क्या करें, उनके साथ हम कैसे डील करें, क्योंकि वो तो आते ही है। तो फ्रेंड, जब हम हमारे पॉजिटिव थॉट्स डालने लगेंगे डालने लगेंगे तो स्लोली स्लोली हमारे निगेटिव थॉट्स कम होने लगेंगे। मगर हमें हमारे निगेटिव थॉट्स या एक्सप्रेशन को सप्रेस नहीं करना है। अगर हम सप्रेस करते हैं तो वो फिर से बिल्टअप होके और ज़्यादा क्वांटिटी में आ सकते हैं। तो उससे हम क्या करें, तो हमें उसके लिए अवेयर होने की ज़रूरत है। जब भी हमारे निगेटिव थॉट्स और फीलिंग आती है तो हमें उन्हें पहचानना है कि हाँ, ये मुझे एंगर आ रही है, हाँ, ये मेरे अंदर की ग्रीफ है, ये मेरे अंदर का सैडनेस है या फ्रस्ट्रेशन है। जब उनको हम पहचानते हैं, एक नाम देते हैं, तो फिर हमें उनके ऊपर इलाज करना बहुत आसान हो जाता है। तो जब हमें सैडनेस आया है तो आप सोचिए कि हाँ, ये सैडनेस है, क्या मैं इस फीलिंग को अपने जीवन में बार-बार लाना चाहता हूँ? आंसर आएगा नहीं। तो क्या चाहिए सैडनेस के अपोजिट? खुशी चाहिए, हैप्पीनेस चाहिए। तो आप आपके अंदर खुशी की फीलिंग को लाइए, हैप्पीनेस की फीलिंग को लाइए, ऐसे चीज़ों को याद कीजिए जिससे आपको हैप्पीनेस आता है, खुशी मिलती है। मगर एंगर आती है तो क्या करें? हमारे अंदर लोगों के प्रति कभी-कभी बहुत एंगर होती है, तो उसके लिए आप कुछ चीज़ें कर सकते हैं, जैसे कि आ, आपके बेडरूम में अगर पिलो है बहुत बड़ी, उसको आप बीट कर सकते हैं, शाउट कर सकते, या फिर आप आपके आ, जब आप नहाते हैं बाथरूम में, वहाँ पे भी आप शाउट कर सकते हैं, या आप कहीं बाहर जाते हैं, ऐसी जगह पे जाते हैं जहाँ पे लोग कम हैं, तो अगर वो माउंटेन या वैली है तो वहाँ पे आप शाउट करके पत्थरों को फेंक दीजिए। तो आपके एंगर, जिसको भी आप याद करते हैं, आपको एंगर आती है, उसको सोच के आप उन पत्थरों को फेंक दीजिए। या फिर आपके पास गार्डन होगा तो उस पर कोई आप होल डिग कर सकते हैं एंगर में। सो, ऐसे बहुत सारे एंगर निकालने के सोल्यूशन लुइस हे के बुक्स में है और आपको अगर आप सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएंगे।
तो आपको जो भी लगता है कि आपके लिए अच्छा है, उसे आप यूज़ कर सकते हैं। सो फ्रेंड, चीज़ों को आप आपके लाइफ में इम्प्लीमेंट ज़रूर कीजिए और देखिए क्या चेंजेस होते हैं। और जब आपको लगे कि आपके लाइफ में कुछ चेंजेस हो रहे हैं पॉजिटिव, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। थैंक यू और फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।